ट्रस्ट मी फ्रेंड्स, बहुत ही कमाल के रिजल्ट ये फेशियल क्लीनअप आपको देने वाला है। वीडियो में आप आगे देखते जाइए किस तरह से स्किन चेंज होती जाएगी।
लो जी, हमारा फेशियल क्लीनअप पैक रेडी हो चुका है। किस तरह से इसे अप्लाई करना है मैं बताती हूँ। उससे पहले आपको मेरी स्किन कैसी नज़र आ रही है, मतलब ग्लो कर रही है ना, बहुत ज़्यादा ब्राइट नज़र आ रही है, लाइट नज़र आ रही है। एक शेड मतलब हाथ के कंपैरिजन में आपको मेरी चेहरे की स्किन अच्छी नज़र आ रही होगी। तो बस अब मैं हाथों पर भी सेम यही वाली चीज़ यूज़ करना स्टार्ट कर दूंगी। क्या यूज़ कर रही हूँ वो मैं आपको आगे बताती हूँ। हालांकि मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, उसी को रेगुलर इस्तेमाल कर रही हूँ। उससे पहले पहले हम इस क्लीनअप का इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए, मैं हमेशा ही, आपके माइंड में एक क्वेश्चन आता होगा कि हमेशा ही कभी भी जब मुझे कुछ भी अपने चेहरे पे अप्लाई करना होता है तो मैं सबसे पहले गुलाब जल की मदद से अपने चेहरे को क्लीन करती हूँ। देखिए, गुलाब जल आपके चेहरे की पीएच लेवल, स्किन की पीएच लेवल को बैलेंस करता है। मतलब जब आप कुछ भी अपने चेहरे पे अप्लाई करने वाले हो तो ये काम आप चाहे आपने फेस वॉश किया है नहीं किया है, आपको ज़रूर करना है। इससे क्या होने वाला है कि जो आप अगला प्रोडक्ट जैसे ये है, इसे अगर आप अपने चेहरे पे इस्तेमाल करेंगे तो आपको इससे कोई भी एलर्जी या कुछ भी नुकसान नहीं होने वाला है। मतलब आपकी स्किन एक तरह से रेडी हो जाएगी किसी भी प्रोडक्ट को यूज़ करने के लिए। बहुत बार आप बोलते हो कि भाई अच्छा ये चीज़ सूट नहीं करी है, हमने लगाया और इचिंग होने लगी या कुछ भी, तो आपको ये काम ज़रूर करना चाहिए। और ये गुलाब जल के साथ आपको डेली रात को सोने से पहले भी अपना चेहरा साफ़ करना चाहिए और सुबह मॉर्निंग में उठते ही आप गुलाब जल की मदद से अपने चेहरे को ज़रूर साफ़ कीजिए। ये आप हैबिट डाल लीजिए, बहुत फ़र्क पड़ेगा। जब आपकी स्किन की पीएच लेवल बैलेंस रहेगी ना तो किसी भी चीज़ से आपको फिर एलर्जी नहीं होगी, आपकी स्किन कोई भी चीज़ प्रोडक्ट लगा सकती है। अच्छा, अभी मैंने गुलाब जल की मदद से अपने चेहरे को साफ़ कर लिया, स्किन एकदम रेडी हो चुकी है नेक्स्ट प्रोडक्ट यूज़ करने के लिए। तो ये देखिए, ये है मेरा फेशियल क्लीनअप पैक बोला है मैंने इसे। तो किस तरह से इसे बनाना है पहले तो वही देख लीजिए।
इस क्लिनजर को बनाने के लिए सबसे पहले तो हमें चाहिए चावल का आटा। चावल का आटा स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। स्किन लाइटनिंग प्रॉपर्टीज़ इसमें होती है, एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होते हैं जिससे कि आपकी स्किन टाइट होती है। तो एक चम्मच मैंने यहाँ चावल का आटा लिया है एंड साथ ही ले रही हूँ एक, ये एक रुपये वाला शशे है कॉफ़ी का। अगर आपके पास ऐसा नहीं है तो आप जो भी रेगुलर कॉफ़ी आप अपने घर में इस्तेमाल करते हैं वहाँ से एक चम्मच कॉफ़ी का ले सकते हैं। कॉफ़ी एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है, एजिंग साइंस को ख़त्म करने के लिए सबसे बेस्ट इंग्रेडिएंट होता है। आपकी स्किन के अगर ओपन पोर्स की समस्या है उसके लिए मैं बोल रही हूँ कमाल के रिजल्ट मिलते हैं। आप कभी कॉफ़ी को चावल के आटे के साथ मिक्स करके यूज़ करके देखिएगा, आपको खुद ब खुद अपनी स्किन में डिफरेंस नज़र आएगा। अब देखिए चावल का आटा जो है ना थोड़ा सा ड्राई कर देता है स्किन को, तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ ग्लिसरीन। इस बात का खास ख्याल रखिएगा क्योंकि चावल का आटा स्किन को ड्राई बना देता है। आपको इसमें कोई ना कोई मॉइस्चराइज़र ज़रूर ऐड करना है और ग्लिसरीन में हीलिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं, आपकी स्किन के लिए बहुत बढ़िया चीज़ है।
एंड यहाँ पर मैं विटामिन ई का भी एक कैप्सूल ऐड करूँगी। इन केस अगर आपके पास ग्लिसरीन नहीं है, विटामिन ई का कैप्सूल नहीं है, तो आप यहाँ पर कोई भी विटामिन ई से भरपूर ऑयल ऐड कर सकते हैं, कोकोनट ऑयल ऐड कर सकते हैं या बादाम रोगन, स्वीट आलमंड ऑयल वो इसमें ऐड कर सकते हैं। लेकिन इनमें से कोई भी एक चीज़ ज़रूर ऐड कीजिएगा, या फिर आप ज़्यादा कुछ नहीं ऐड करना है तो हनी ऐड कर लीजिएगा एक चम्मच। अब आपको लेना है नींबू। नींबू विटामिन सी से भरपूर होता है और हमारी स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद भी होता है। तो नींबू में एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं। दूसरा, ये आपकी स्किन को हाइड्रेट रखता है। मतलब जैसे हमारी स्किन से बहुत ज़्यादा पसीना निकलता रहता है तो डिहाइड्रेट हो जाती है आपकी स्किन, उसको भी हाइड्रेशन चाहिए होता है। तो नींबू बहुत ही बढ़िया चीज़ है। एंड नींबू विटामिन सी से भरपूर है, सिट्रिक एसिड इसमें भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जिससे कि आपके फेस पे अगर कोई दाग धब्बा है, जैसे पिंपल्स से जिद्दी दाग धब्बे आपके फेस पे रह जाते हैं, उनको ख़त्म करने के लिए बहुत बेस्ट इंग्रेडिएंट। अब देखिए मैंने यहाँ पे लिया है गुलाब जल। गुलाब जल एक तो एक बढ़िया टोनर और क्लींजर का काम करता है, स्किन की पीएच लेवल को भी बैलेंस रखता है, स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद रहता है, आपकी स्किन को ग्लोई बनाता है।
बन गया है तैयार हालत में मैं भी खड़ी हूँ, तो एक कॉटन पैड ले लीजिए। आज कॉटन की मदद से, क्योंकि ये फेशियल क्लीनअप पैक है भाई, तो इसे मैं कॉटन की मदद से इस तरीके से अपने चेहरे को साफ़ करते हुए लगाऊँगी। और ये आपके चेहरे को लाइट तो करेगा ही, टाइट बनाएगा, ग्लोई बनाएगा। तो इसको आपको पहले इसी तरह से इस्तेमाल करना है। मतलब आपके चेहरे पे जो भी डर्ट होगी, धूल मिट्टी प्रदूषण होगी, आपके स्किन के पोर्स के अंदर गंदगी जो घुस गई है, तो उसको हम इसी तरीके से निकालेंगे। तो इस तरीके से आप इसे अच्छी तरह से, जी हाँ, डार्क सर्कल के ऊपर भी आप लगा सकते हैं। इस तरीके से आपको अच्छे से इसे इसी कॉटन पैड की हेल्प से लगाना है। इसीलिए मैंने इस पैक को थोड़ा सा रनी बनाया है ताकि आप इजीली इसे लगा सकें। थोड़ा रनी ही बनाना है आपको। और अच्छी तरह से नेक पे भी, क्योंकि बहुत बार हम अपनी नेक को इग्नोर कर देते हैं और नेक जो है ना फिर अलग ही चमकती रहती है और हमारा फेस जैसा भी आपने देख ही लिया ब्राइट होता जाता है। आप अपने हाथों पे, पैरों पे, जहाँ पर भी आपको टैनिंग महसूस हो रही है, कालापन लग रहा है, जैसे कोहनियों पे होता है, टांगों घुटनों पे होता है, पैरों पे होता है, तो वहाँ पे हर जगह आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो अच्छी तरह से आप इसे अप्लाई कीजिए, इसे इसी तरह से लगा रहने दीजिए। अभी चेहरा मत धोइए, उससे पहले आप उपटन तैयार कर लीजिए। अगर आपने तैयार नहीं किया है, मैंने आपको पहले भी बताया था वीडियो के स्टार्टिंग में कि इसी उपटन को मैं रेगुलरली इस्तेमाल कर रही हूँ, उसी का नतीजा है कि आपको मेरी स्किन इतनी ज़्यादा ब्राइट, मैं बहुत हैप्पी हूँ अभी अपनी स्किन से, मतलब कोई भी फेस पे दाग धब्बे नहीं रह गए हैं, एकदम क्लियर हो रही है। तो बस एक दो दिन रह गए हैं करवा चौथ में। मैंने प्रॉमिस किया था ना आपसे कि करवा चौथ पे आप बेहद खूबसूरत नज़र आने वाले हो, किसी भी तरह की स्किन प्रॉब्लम होगी सब खत्म हो जाएगी अगर आप रेगुलरली इसे इस्तेमाल करेंगे तो। अगर आपने नहीं देखा है वीडियो, चलिए मैं एक बार आपको फिर से बता भी देती हूँ किस तरह से बनाना है। बाकी क्योंकि मैंने तो तैयार करके रखा ही है, मैं झट से एक चम्मच लूँगी और गुलाब जल की मदद से उसे मिक्स करके अपने चेहरे पे लगा लूँगी। लेकिन जिन्होंने नहीं देखा है उनके लिए मैं फिर से क्लिप डाल रही हूँ। तो इस तरह से आपने इसको बनाना है और अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है, आप इसे रेगुलर इस्तेमाल करना शुरू कर दीजिए अगर आपको स्किन को एकदम क्लियर बनाना है तो। स्किन आपकी बिल्कुल क्लियर होती जाएगी, दाग धब्बे ख़त्म होते जाएंगे, टाइट होगी, यंग नज़र आएगी। आप मतलब अपनी स्किन से, आप क्या कोई भी आपकी स्किन से आपकी उम्र का पता नहीं लगा पाएगा। अच्छा बहुत हो गई ये बातें, जल्दी से मैं बना करके लेकर के आती हूँ, तब तक आप देख लीजिए कि किस तरह से इसे तैयार करना है।
मैंने ये उपटन ऑलरेडी तैयार किया है, तो मैं डायरेक्ट एक डेढ़ चम्मच जितना कर मेरे स्किन के लिए चाहिए, मुझे फेस के लिए उतना कर लूँगी। गुलाब जल की मदद से इसे मिक्स करके एक पैक बना लूँगी। आप इसमें कच्चा दूध भी ऐड कर सकते हो तो और भी इफ़ेक्टिव हो जाएगा। बाकी अगर आपने नहीं देखा है वीडियो तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डिटेल में इसे देख सकते हैं। अभी मैं थोड़ा सा जल्दी जल्दी मैं बता रही हूँ क्योंकि वीडियो फिर बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है, आप देखते नहीं हो। तो इसमें मैंने तीन तरह की दालें ली हैं, मसूर दाल, मूंग दाल और ये चावल का आटा। और इन्हें रोस्ट करने के बाद मैंने मिक्सर जार में पीस लिया था। पीसने के बाद अच्छी तरह से छान लिया था और छानने के बाद अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ, देखिए एक चम्मच बेसन का। अगर आपने बेसन नहीं लेना है तो चने की दाल भी आप पहले ही दालों के साथ मिक्स कर सकते हैं। ये गेहूं का आटा है एक चम्मच और आधी चम्मच है कस्तूरी हल्दी वाइल्ड टर्मरिक। जल्दी जल्दी मैं शेयर कर रही हूँ, अगर ना समझ में आई चीज़ें तो आप डिस्क्रिप्शन से लिंक दिए गए लिंक से वीडियो को पूरा देखिएगा। और यहाँ पे चंदन का पाउडर आधी चम्मच, सॉरी एक चम्मच और कपूर यहाँ पे ऐड किया, ऑप्शनल है, नहीं अगर आपने ऐड करना है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, स्किन के लिए फ़ायदेमंद होता है। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स करके इसे एयर टाइट कंटेनर में बंद कर लिया। अभी चेहरे को मैंने अच्छे से धो लिया है, जो क्लींजर लगाया था उसके बाद। एंड अब जो मैंने ये उपटन का फेस पैक तैयार किया है इसे अपने चेहरे पे फिंगर की मदद से मैं लगा लूँगी। इस फेस पैक को आप दूध की हेल्प से भी बना करके तैयार कर सकते हैं, दही की हेल्प से भी, अपनी स्किन टाइप के हिसाब से आप बनाइएगा। उस वीडियो में मैंने डिटेल में बताया है। तो देखिए लगभग 10-15 मिनट चेहरे पे रखने के बाद इसे ही मैंने as a face wash use किया। इसी को लगाने के बाद चेहरे को साफ़ करके अभी ये टोनर के लिए मैंने गुलाब जल इस्तेमाल किया है। ये स्प्रे बॉटल में है तो ईजीली आप फेस पे लगा सकते हैं। और इसके बाद मैंने विटामिन ई ऑयल अपने फेस पे लगा रही हूँ। आप कोई भी मॉइस्चराइज़र भी लगा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दीजिएगा इसी तरह के और भी अच्छे वीडियोज़ के लिए। नमस्कार।